सामान्य अध्ययन श्रृंखला के आज का वीडियो में आपके अपने Oasis GS Classes के प्लेटफॉर्म पर आपका पुनः स्वागत करते हैं। बिहार लोक सेवा आयोग BPSC Bihar public service commission के द्वारा आयोजित की गई सैंतालीसवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा अर्थात BPSC prelims forty seventh exam का आयोजन 2005 में किया गया था। इस परीक्षा का विषय सामान्य अध्ययन अर्थात जनरल स्टडीज़ है और कुल प्रश्नों की संख्या 150 है। इन 150 प्रश्नों का उत्तर यथोचित व्याख्या के साथ 25-25 प्रश्नों का एक वीडियो यानी पहला वीडियो प्रश्न 1 से 25 तक, दूसरा 26 से 50 तक, तीसरा इक्यावन से 75 तक, चौथा 76 से एक सौवां तक और अब पांचवा वीडियो 101 से लेकर 125वां प्रश्न तक लेकर आपके सामने हाजिर हूँ। क्योंकि तत्कालीन प्रश्नोत्तर का वर्तमान संदर्भ में हम बनने वाले प्रश्नों का भी इस वीडियो में स्व व्याख्या उत्तर करते हुए आगे बढ़ेंगे, इसलिए यह वीडियो 25 मूल प्रश्नों के साथ अनेकानेक और प्रश्न लगभग 50 से 100 प्रश्नों का हम उत्तर जान सकेंगे। इस तरह से इस एक वीडियो में ढेर सारे प्रश्नों का उत्तर हम जानने जा रहे हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक आग्रह, यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो का बेल आइकन को दबाना बिल्कुल न भूलें ताकि सामान्य अध्ययन और अन्य महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक ससमय पहुंच सके और लाभान्वित हो सके। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो का पहला और श्रृंखला का 101वां सवाल लेते हैं, यानी प्रश्न संख्या 101 है। आर्थिक नियोजन अर्थात इकोनॉमिक प्लानिंग विषय है। ए संघ सूची अर्थात यूनियन लिस्ट में, बी राज्य सूची अर्थात स्टेट लिस्ट में, सी समवर्ती सूची अर्थात कॉन्करेंट लिस्ट में, या फिर ऑप्शन डी किसी विशेष सूची में उल्लिखित नहीं है। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन सी समवर्ती सूची अर्थात कंकरेंट लिस्ट। समवर्ती सूची यह क्या है? This list contains subject of common interest to both the union as well as the state. मतलब ये संघ और राज्य दोनों के हित में यह सूची है, जिस पर संविधान के सेवेंथ अनुसूची के अनुसार राज्य व संघ दोनों अपने अपने स्तर से कानून बना सकता है। इस सूची के अंदर बावन आइटम्स रखे गए हैं, उदाहरण के तौर पर education, forest, marriage, adoption etcetera. अब हम लोग बढ़ते हैं 102 पर। भारत का राष्ट्रपति किसके द्वारा हटाया जा सकता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी संसद द्वारा।
अगला सवाल है, भारत में चालू मूल्यों पर प्रति व्यक्ति न्यूनतम आय वाला राज्य कौन सा है? इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन ए, बिहार। जब दुनिया के किसी देश या राज्य के लोगों के द्वारा कमाई गई कुल आय को देश या राज्य के जनसंख्या से विभाजित करते हैं तो वह प्रति व्यक्ति आय होती है। क्योंकि देश या राज्य के अंदर जो लोग होते हैं, किसी की आय लाखों में होती है, किसी की आय न्यूनतम होता है, तो ऐसे में एक जो औसत आय होता है वही उस देश या राज्य के लोगों की कमाई मानी जाती है, लोगों की आय मानी जाती है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 104 की ओर। निम्नलिखित में से भारत की राष्ट्रीय आय का सबसे मुख्य स्रोत कौन सा है? ए सेवा क्षेत्र अर्थात सर्विस सेक्टर, बी कृषि क्षेत्र अर्थात एग्रीकल्चर सेक्टर, सी उद्योग क्षेत्र अर्थात इंडस्ट्रियल सेक्टर, या फिर डी व्यापार क्षेत्र अर्थात ट्रेड सेक्टर। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन ए सेवा क्षेत्र यानी कि सर्विस सेक्टर। बहुत लोगों को यह भ्रम होगा कि कृषि क्षेत्र, चूँकि भारत एक कृषि प्रधान देश है तो कृषि क्षेत्र भारत के राष्ट्रीय आय का सबसे मुख्य स्रोत होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। भारत की राष्ट्रीय आय का सबसे प्रमुख क्षेत्र है सेवा क्षेत्र यानी कि सर्विस सेक्टर। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची अर्थात कॉन्करेंट लिस्ट में है? ए कृषि, बी शिक्षा, सी पुलिस या फिर डी रक्षा। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है बी शिक्षा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रत्यक्ष करों में से किस कर से सरकार को अधिकतम राजस्व की प्राप्ति होती है? ए निगम कर अर्थात कॉरपोरेट टैक्स, बी आयकर यानी इनकम टैक्स, सी संपत्ति कर यानी वेल्थ टैक्स, या फिर डी दान कर यानी गिफ्ट टैक्स। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन ए निगम कर अर्थात कॉरपोरेट टैक्स। निगम कर घरेलू और विदेशी कंपनियां आयकर अधिनियम के तहत कॉरपोरेट टैक्स का भुगतान करने के लिए उत्तरदायी होता है। अगला प्रश्न है, 2001 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक कुल शहरी जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है बी महाराष्ट्र। अगला प्रश्न है 108, जिस समिति की सिफारिश पर भारत में पंचायती राज की स्थापना की गई उसका अध्यक्ष कौन था? Option A Ashok Mehta, option B doctor Iqbal Narayan, option C Balwant Rai Mehta या फिर ऑप्शन डी जीवराज मेहता। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन सी बलवंत राय मेहता।
श्रृंखला का एक सौ नौवां सवाल है, भारत में सबसे अधिक कॉफी उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? A Maharashtra, B Karnataka, C Tamil Nadu या फिर डी केरल। सही उत्तर है ऑप्शन बी कर्नाटक। कर्नाटक के बाद केरल और फिर तमिलनाडु। कर्नाटक का कुर्ग भारत का अपना कॉफी जिला है। यह कई बगानों का घर है जो देश की अरेबिका और रोबस्टा किस्मों का बड़ी मात्रा में उत्पादन करता है। अगला सवाल है, भारत में राष्ट्रीय आय समंकों का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? ए योजना आयोग, बी भारतीय रिजर्व बैंक, सी वित्त मंत्रालय या फिर डी केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है सी वित्त मंत्रालय। अगला सवाल है, लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर आधारित है। यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत अर्थात इंटैक्ट रहेगा? आपने इससे पहले मेरे एक वीडियो में जो नए संसद भवन के निर्माण पर आधारित था उसमें आप जरूर इस तरह के प्रश्न को देखे होंगे और उसका उत्तर भी देखे होंगे। यदि आप उस वीडियो को देखे होंगे तो इस प्रश्न का उत्तर देने में आप समर्थ हो पाएंगे। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन बी बीस से छब्बीस ईस्वी तक। अगला प्रश्न है, भारत में जनसंख्या वृद्धि के इतिहास में कौन सा वर्ष महाविभाजन का वर्ष, ग्रेट डिवीजन ईयर कहलाता है या फिर द ग्रेट डिवाइड कहलाता है? ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी, ऑप्शन सी दो हज़ार एक ईस्वी या फिर ऑप्शन डी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह ऑप्शन डी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी। मित्रों, उन्नीस सौ एक के बाद इतिहास में सिर्फ उन्नीस सौ ग्यारह से दो हज़ार इक्कीस के बीच का दशक ही ऐसा समय था जब भारत की आबादी घटी। उन्नीस सौ इक्कीस के बाद से भारत की आबादी बढ़ती चली गई। उन्नीस सौ इक्कीस से पहले कभी हमारी जनसंख्या बढ़ जाती थी तो कभी घट जाती थी। महामारियों के प्रकोप के कारण या अन्य कई तत्कालीन कारणों से जनसंख्या कभी-कभी घट जाया करती थी। कुल मिलाकर औसतन इस दशक में जनसंख्या घटती रही। इसी वजह से उन्नीस सौ इक्कीस के साल को द ग्रेट डिवाइड कहा जाता है। श्रृंखला का एक सौ तेरहवां सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा एक राजकोषीय नीति फिस्कल पॉलिसी का उपकरण नहीं है? ए करारोपण यानी कि टैक्सेशन, बी सार्वजनिक व्यय पब्लिक एक्सपेंडिचर, सी ब्याज दर यानी कि इंटरेस्ट रेट या फिर डी सार्वजनिक ऋण पब्लिक डेबिट। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन सी ब्याज दर इंटरेस्ट रेट।
अगला प्रश्न है, योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन ए 10 मार्च 1950, ऑप्शन बी 15 मार्च 1950, ऑप्शन सी 16 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन या फिर ऑप्शन डी 20 मार्च 1950। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन डी 20 मार्च 1950। यहाँ नोट करने वाली बात यह है कि 13 अगस्त 2014 को योजना आयोग को भंग कर दिया गया और इसके जगह पर नीति आयोग का गठन किया गया। इस तरह से आपने इससे जुड़ा हुआ दो प्रश्नों को देखा और इससे संबंधित तीन चार टेल प्रश्न बन सकते हैं और उसके जवाब भी आपको मिल गया है। अगला सवाल है, जम्मू एवं कश्मीर के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन ए जम्मू एवं कश्मीर का मुख्यमंत्री, ऑप्शन बी जम्मू एवं कश्मीर उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन सी भारत का प्रधानमंत्री या फिर ऑप्शन डी भारत का राष्ट्रपति। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह ऑप्शन डी भारत का राष्ट्रपति। बल्कि यह भारत संघ के जितने राज्य हैं सभी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति का जो विधान है वह भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अगला सवाल है, अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की? A Girish Chandra Ghosh, B Harish Chandra Mukherjee, C S N Banerjee या फिर डी शिशिर कुमार घोष। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन डी शिशिर कुमार घोष। अगला सवाल है, वर्ष अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ की मुंडा क्रांति का नेता कौन था? Option A Siddh, option B Budha Bhagat, option C Birsa Munda या फिर ऑप्शन डी शंभुदान। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन सी बिरसा मुंडा। नोट, एक अक्टूबर अठारह सौ चौरानवे को बिरसा मुंडा ने सभी मुंडाओं को एकत्र कर अंग्रेजों से लगान अर्थात कर माफी के लिए आंदोलन किया, जिसे मुंडा विद्रोह या उलगुलान कहा जाता है। एक सौ अठारहवां सवाल है, 2001 की जनगणना की रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में साक्षरता की दर सबसे कम है? Option A Arunachal Pradesh, B Madhya Pradesh, C Bihar या फिर डी हरियाणा। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन सी बिहार। अगला सवाल, किसने कहा था कांग्रेस आंदोलन न तो लोगों के द्वारा प्रेरित था, न ही यह उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था? Option A Lord Dufferin, option B Sir Syed Ahmad Khan, option C Lord Curzon या फिर ऑप्शन डी लाला लाजपत राय। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है option B Sir Syed Ahmad Khan. अगला सवाल है, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? A Swami Sahajanand, B Indulal Yagnik, C N N Ranga या फिर डी पी सी जोशी। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन ए स्वामी सहजानंद। श्रृंखला का एक सौ इक्कीसवां और इस वीडियो का इक्कीसवां सवाल है, वर्ष 2002 के अनुसार बिहार में जन्म दर प्रति हजार क्या है? ए सात दशमलव नौ, बी तीस दशमलव नौ, सी बीस दशमलव नौ या फिर डी छब्बीस दशमलव छः। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन बी तीस दशमलव नौ। अगला सवाल है, गांधी इरविन समझौते के हस्ताक्षरित होने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? A Motilal Nehru, B Madan Mohan Malviya, C Tej Bahadur Sapru या फिर डी चिंतामणि। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है तेज बहादुर सनी। अगला सवाल है, 1855 ईस्वी में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया? Option A captain Nick Pavilley, B lieutenant Bastin, C major Barrow या फिर डी कर्नल वाइट। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन सी मेजर बारो। अगला प्रश्न है, 1 जनवरी 2003 को बिहार में कोयले के अनुमानित भंडार थे मिलियन टन में। ऑप्शन ए 260 million ton, option B 360 million ton, option C 160 million ton, option D 210 million ton. इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है 160 मिलियन टन, यानी कि ऑप्शन सी। अब श्रृंखला का 125वां और इस वीडियो का 25वां और अंतिम सवाल है, अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन यानी कि पॉपी प्लांट के उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था? Option A Bihar, option B दक्षिण भारत, ऑप्शन सी गुजरात या फिर ऑप्शन डी आसाम। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन ए बिहार। आज के इस वीडियो में इतना ही। आपने इन 25 मूल प्रश्नों के साथ बहुत सारे टेल प्रश्नों को भी देखा, बहुत सारे संबंधित प्रश्नों को भी देखा और उसका उत्तर जाना। इस तरह से अनेक अनेक प्रश्नों और उसके उत्तरों को जाना। इससे सामान्य ज्ञान के साथ साथ समसामयिक घटना पर आधारित ज्ञान का भी वृद्धि होता है। इसलिए यह वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी है, लाभप्रद है। Thank you all for watching my video. Friends, please subscribe to my YouTube channel and also share it with your friends. I need your support in this journey which I have started for ourselves. Jai Hind all of you.